नमस्ते दोस्त लोग आज में आप लोगों को बता रहा है मैं अजर्बाइजान कंट्री में केसे विसिट करेगा कैसे आप टोरिस वीजा अपलाई करने का तरीका बहुत आसान है आपको यह वीजा यह जो देख रहा है यह वेबसाइट में जाने का तो फिर आप सिंगल तो यह जो लिस्ट देखा रहा है वो जो हर कंट्री को असर्बाइजान विसिट कर सकता है तो अभी मेरा नेशनल्टी दालता हूँ अगर इंदिया है तो इंदिया डाल सकता है तो में श्री लंका चला तो अपना पास्पोर्ट मेरा ओडिनरी पास्पोर्ट है अगर आपका डिप्लोमेटिक है जैसे जो आप एंबसी में कोई ओफिशियल काम कर रहा है तो फिर डिप्लोमेटिक पास्पोर्ट होता है लेकिन ज्यादर तरह लोग का ओडिनरी पास्पोर्ट रहता है तो इ अखने का चोटा बड़ा नियुमरिक बराबर डालने का नहीं डालेगा तो नहीं आएगा तो कैपस डॉला पिर कंटिन्यू तो इदर पूच रहा है पॉपस क्या है तो फोपस में टूरिसम डालता हूं तो इदर दो तरीका आता है का स्टैंडेट तीन दिन के अंदर तो तोड़ा पैसा कम पड़ रहा है अगर अरजन डालेगा तो तोड़ा प्रिसा ज्याद पड़ता है तो मैं तीन दिन का स्टैंडर करता हूं ठीकिए जो वीसा कब से स्टार्ट होने तो आज में आज September 22 से आता है कि वगर आज 16 तारिख है तो तीन दिन के बाद और जब से वीसा प्रोसेस होता है उस दिन के बाद वीसा आता है नहीं तो आपको फ्यूचर डेट रखने का कब से कब तक है इदर आपको चुन सकता है तो उस दिन से तीन माईने तक आपको वीसा वैलेडिटी रहता है फ्रॉम डेट सू एंड डेट तो इदर आभी देख रहा है यह 30 सप्तमबर से 29 सप्तमबर तक आपको वीसा इस्यू करेगा लेकिन यह दिन यह यह डियूरेशन का अंदर ही आपको एक बार विसिट कर सकता है लेकिन जो एक बार विसिट करने कड़ाएं में 30 डेस के ऊपर नहीं रह सकता है 29 डेस उदर रहेके वापस आ सकता है तो पीसा पीस आप लोग को इदर देखा रहा है 20 यूएस डोला और 5 सेविस चार्जस 5 तो टोटल 25 बनता है तो इदर जाके कंटिनिव कर रहेगा तो ठी कंटिशन इदर आता है 214 एलेट्रनिक वीसा थूदर आसान वीसा सिस्टेम और करन तो यह कंटिशन पढ़ रहे तो कुछ जादा चीज़ नहीं है तो उसके बाद एक्सप्ट किया तो इदर पूछ रहा है एक्सामपल कोफी आफ ट्रावल डोकिूमन जो आपका पासपोर्ट जो इदर डाउनलोड करना चाहिए यह तारीका से जो इदर ग्रीन कलर का देख रहा है क्लियर होना चाहिए छोटा भी नहीं है वो क्लियरली आपका पासपोर्ट का नाम जगा एक्सपारी डेट उधर होना चाहिए तो इदर आपका नाम दे दिये तो इदर मेरा नाम आपता हूँ तो डेट अब वर्थ कुछी भी है ऐसे डाल दो कंट्री आफ बर्थ प्रॉआ प्लाइब आपका नाम जब दो पैसे प्लाइब दो कोई भी फोन दी डाल दीजैंड़ कुछी भी आपका जो कानल जौप रहता है उदर अड्रेस डाल दीजी इमेल आपका सही इमेल अड्रेस डालो इदर क्यों आपका विशा इमेल में आता है ठीक है पिर पास्पोर्ट नंबर सही पास्पोर्ट नंबर डालो ऐसे पिर पास्पोर्ट इशू डेट एक्सपार डेट बराबर इतर से डाल दो पिर address ये थोड़ा important है address of accommodation in Azerbaijan तो उसके लिए आप क्या करना चाहिए आप जाहिए कोई भी है इदर कोई Azerbaijan का कोई होटेल का नाम डून ली कोई होटल का वेबसाइट आता है जैसा कि मैंने चेक किया कोई ब्यासरवाइजान का होटेल लेजिए कि तो उधर होटेल का एड्रेस मिलता है इदर जैसा तो कोपी करें लीजिए फिर इदर वो डाल दीजिए फिर बात में कोपी अफ़ पासपोर्ट को आपका पासपोर्ट का इदर अटेच कर लीजिए इदर से अटेच्मन जाके अटेच कर लीजिए फिर इदर से एक क्वेशन पूछ रहा है अगर आपके साथ और एक परसन जा रहा है तो उसका भी डीटिल्स इदर न्यू एड्ड न्यू बटन में एड्ड कर सकता है नहीं है तो फिर आप कंपलीशन में जा जिए तो इदर कुछ मेरा रिसिडेंस का एड्रस का क्योंकि मैंने गलत मारा इसलिए आता है नहीं है तो बराबर उदर जाके फिर आपका पेमेंट पूछ रहा है तो पेमेंट पूछ के एकसिप कर रहा है तो रेफरेंस नंबर के साथ वापस अगर यह पेज में जाएगा तो भी तीन दिन के बात आपको वीसा आया तो वीसा भी अधर डाउनलोड कर सकता है नहीं तो आपको ईमेल में बराबर वरकिंग थ्री डेज के अंदर आपको वीसा आ जाता है यह इधर कंप्लिट करेगा तो त इन गबाद इसा आएगा इमेल में तो इसी प्रॉस